नमस्कार साथ ही ओम डॉक्टर अविकांत चार्ड़ diagnose लिस्ट आज आपको बताने वाला हूं मेचे के लिए कुंद साथ ही सर्वत्तम है और मा का दूठ पिलाने से क्या फायदा होता तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मा के दूद से क्या-क्या फाइदे हैं देखे आप सभी जानते हैं कि बगवान ने बच्चे के लिए मा के दूद से अच्छा कुछ नहीं बनाया सर्वत्त महार शुरू के 6 महिना के लिए बच्चे के लिए माँ खदूद और उसमें भी जो शुरुवात के 2-3 दिन माँ को गाड़ा पिला दूद आता है जिसको हम कॉलस्टरम मोलते हैं वो तो बहुत ही जादा जरूरी होता है वो तो बच्चे को पैदाईश के 2-3 दिन जरूर पिलाना होता है जिसको कॉलस्टरम मोलते हैं गाड़ा पिला दूद तेकि ये बच्चे के संपुर्ण विकास में बहुत मनुदगार होता है बच्चे का मैंड जो है डवलप होता है बहतर तरीके से उसके जो औरगंस है और बहतर तरीके से काम करते हैं बच्चे को प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन एडिक्वेट अमांट में मिलता है इसके लिए सबसे बड़ेगा पेनिफिटी होता है कि मदर और बच्चे की बॉंडिंग डवलप होती है मा को भी फायदा होता है प्रेग्नेंसी के दोरान जो आवरवेट हो जाती है वो वेट भी कम हो जाता है बच्चे को दूद किलाती है इसके लावा देखे हाईजीन मेंटेन रहती है आपको कहीं अलग से दूद को ओबालना ठंडा गंड की जुरत नहीं है बिलको लेड़ी के टेंपरेचर पर बच्चे को मिलता है जब बच्चा डिमांड करता है तो मिलता है आपको कोई बरतन नहीं दोने पड़ेंगे कहीं ठ फिलाय जाए आप कुछ लोग मोलते हैं कि हम बोतल्स सेधों पिलाते हैं तो घर्फ का कोई वी सबसेथे दूद्स पिला सकता ये फाइदा है ठीक है या कंवार बोलते हैं कि हम ट्रावल में जा रहें हैं तो या वर्किंग मदर्स हैं तो उसके लिए हम बोतल को prefer करते हैं देखे बोतल को हो सकता है आप दो तीन फाइदे की ना देए पर नुकसान बहुत जादा है ठीक है मैं ये भी बताने वाला हूँ कि अगर बोतल सही अगर मा नहीं पिला सकती है तो किस तरीके से पिलाएं पर पहले हम बोतल के नुकसान जाल लेते हैं तेकर सबसे पहली बात तो हाइजीन की कमी होती है आप बोतल को जितना अचाय अच्छे से उबाल लीजिए गरम पानी से दोले जाए आप उतनी सफाई नहीं कर सकते कि आप कह सकें कि इसमें कोई गंदगी नहीं है मेरे पास ओपीडी में आने वाले बहुत से मदर्स बोलते हैं कि हम तो इसको धोते हैं गरम पानी से साफ करते हैं और हर बार में उनको उन्हीं के सामने खौल करके दिखाता हूँ उसमें गंदगी लेगी रहती हैं तो यह बच्चे के पेट में जाती है बच्चे को बार-बार लूज मोशन होते हैं डायरिया होता है दस्त होते हैं बच्चा उल्टियां करता है तो कई बार इंफेक्शन जाद हो जाते हैं फीवर भी हो जाता है और समस्य आ जाती है दूसरी बार जो bottle से दूद पिलाते हैं, bottle में जो plastic का nipple होता है, और जो मा का nipple होता है, दोनों में बहुत difference होता है, जो मा के nipple बे बच्चा अपना affect करता है, जो लगाके दूद कीच्चता है, तो बच्चे के एक तर educación से मूख exercise होती है, और जो बोतल का जो निपल होता है वो बहुत ही सोफ्ट होता है उसका जो सुराख होता है वो बहुत ज़्यादा खुला होता है तो उससे जो धार निकलती है दूद की बहुत तेज़े से निकलती है और बच्चा कहीं बार उतना दूद मूँ के अंदर नहीं समाल सकता और वो दूद क्या होता है कि कही बार सांस के रस्ते में चला जाता है कही बार वो कान की नली में चला जाता है बच्चे को एर इंफेक्शन हो जाते हैं बच्चा बार बार खासने लगता है बच्चे को खासी रहने लगती है और गंदकी की वज़े से लूज मुसम तो होई सक सकते हैं कई बार क्या होता है कि आप लोग बोतल में एक बार दूद तैयार करके रख देते हैं और फिर तीन-चार घंटे उसी को पिलाते रहते हैं देखे वो नुक्सान दायक वो भी हो जाता है बहुत से जो पेरिंट्स मेरे पास आकर के बोलते हैं मैं उनके सामने वो बोतल खोल करके दिखाता हूँ मैं ने का आप इसको खोलिए देखे कैसे इसमें से महकार रही है आप खुद उस दूद को नहीं पी सकते हैं और आप चाहते हैं कि आपका बच्चा उस दूद को पिए उधरन के तोर पर आप ये समझें कि आप एक गिलास में आप दूद पी रहे हैं और आपने आदा दूद पी लिया और वो दूद फिर आपने रख दिया क्या चार घंटे बाद आप जो करतों वही दूद उठा करके पी लेंगे आप खुद नहीं पी सकते हैं आपको खुद बहका है कि आप खुद उठाया लेने लगेंगे और यही हाल फिर बच्चे का होता है बच्चा जब ऐसा दूद बोतल में बहुत देर से रखावा पीता है जब कई आने लगती हैं वो उठाया करने लगता है और फिर आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं कि बच्चा उठाया कर रहा है क्या करें तो यह समस्य से आप खुद पैदा करते हैं इससे आप खुद ही बच सकते हैं कुई बार जो मधर्स बोलते हैं कि हम काँच की बोतल इस्तिमाल कर रहे हैं तो इससे तो हमें कोई दिक्त नहीं होगी देखники आप काँच की बोतल इस्तिमाल करने फिर भी उसका निपल प्लाश्टिक टाइए हैं और कई बार जब आप उसको उबालते हैं, बहुत सारे उसमें चेंजिस आ जाते हैं, तो यह नुकसान दायक होता है बच्चे के लिए, तो कोशिश यही करिए कि बच्चे को मा का दूद ही दिया जाए, लेकिन अगर फिर भी कोई ऐसी समस्या है, या वर्किंग मदर है, या म के कंडिशन में तो बोलते हैं, अधरवाइस तो कैसा भी कोई बिमारी हो तो भी हम कभी नहीं बोलते कि मागा दूद नहीं पिलाना है, मागा दूद तो बच्चे को के लिए बैस्ट है, लेकिन कभी अगर ऐसा हो कि मागा दूद नहीं उपा रहा रहा और उपर से दूद मागा दूद पिलाना ही पड़े, चाहे आप फार्मूला मिल्क पिलाते हैं या है और कोई मिल्क पिलाते हैं, तो कोशिश ये तो बोतल से आप जितना बचेंगे उतना अच्छा रहे आगा। काटोरी चम्मच से आप काटोरी को अच्छे और चम्मच को साफ सफाई से रखिए और बहुत ही सावधानी के साथ पिलाईए ठीक है तो यह आपके बच्छे के लिए बहतर रहेगा बोतल से आप दूद किलाएंगे तो बच्छे की इम्निटी पर भी फरक पड़ता है उसकी इम्निटी नहीं डेवलक होते हैं जो मदर मिल्क से हो सकती है काटोरी चम्मस से आप मां का एक्सवेस मिल्क पिला सकते हैं अगर मदर वर्किंग है और दूद को आपके बच्छे के लिए ज़्यादा फायदे मंद होगा बोतल से आप जितना दूर रहेंगे उतना आपके ल तंद्रुस्त रहेंगा और आपको स्वास्ते समध्य समस्य का होंगे और बार-बार डॉक्टर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे तो उम्मीद आपको मेरी बाते समझ में आयोंगी और आपको वीडियो अच्छा लग रहा ता आप लाइक करिए कुछ पूछना जाते है कॉमेंट बॉक्स में लिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए बहुत अच्छी काम के जानकारी मैं आपको देता रहूंगा थैंक यू